दोस्तो यदि आपने अपना Facebook पर कोई page बनाया था और दोस्तो आप कुछ समय बात किसी कारण से अपने उस page को delete करना चाहते हैं Facebook से permanently लेकिन दोस्तो आप नहीं जानते हैं कि हम किस तरह से अपने Facebook के page को permanently delete कर सकते हैं Facebook से तो दोस्तो बने रहेगी मेरे साथ इस वीडियो के अ करता हूँ तो दोस्तों किस तरह से अपने फेस्बुक के पेज को पर्मानेंटली डिलीट कर सकते हैं फेस्बुक से यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं हमेशा की तरह आप से एक बात जरूर कहना चाहूंगा यदि आप इस च पहुचे सबसे पहले आपके पास तो चलिए यह जादे देना करते हुए जानते है कि हम किस तरह से अपने फेस्बुक के पेज को फेस्बुक से पर्मानेंटली डिलीट कर सकते हैं हैं दोस्तो आप अपने Facebook अकाउंट को अपने Facebook के मेन एप में भी लोगिन कर सकते हैं या फिर दोस्तो यदि आप अपने Facebook को अपने mobile के browser में लोगिन करते हैं तो आप अपने mobile के browser में भी अपने Facebook अकाउंट को login कर सकते हैं दोस्तो login होने के बाद आपको क्या करना है आपको यहाँ पर यह देखिए three line पर click करना है दोस्तो three line पर click करने के बाद आपको ठोड़ा नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तो आपको यहाँ पर एक option दिखाए देगा page गा तो दोस्तो आपको इस पर click कर देना है दोस्तो जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो आपने जो अपना Facebook पर page बनाया होगा वो यहाँ पर आ जाएगा तो दोस्तो इसे delete करने के लिए आपको क्या करना है आपको इस पर पहले click करना है दोस्तो जैसे ही आप click करेंगे तो इस तरह के page पर आप आजाएंगे जिसमें दोस्तों आपको ऊपर यहां पर कुछ option दिखाई दे रहे होंगे आपको दोस्तों इसे यहां पर slide करना है और slide करने के बाद आपको दोस्तों यहां पर more का option दिखाई देगा आपको इस पर click कर देना है दोस्तों more के option पर click करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहां पर आपको एक option दिखाए देगा edit page तो दोस्तों आपको इस पर click कर देना है दोस्तों इस option पर click करने के बाद आप इस तरह के page पर पहुच जाएंगे जिसमें दोस्तों आपको सबसे नीचे आ जाना है और सबसे नीचे आने के बाद आपको यहां पर settings का option दिखाए देगा आपको दोस्तों इस पर click कर देना है दोस्तों इस पर click करने के बाद आपको यहां पर उपर journal के option पर click करना है तो दोस्तों जैसे ही आप journal के option पर click करेंगे तो आप इस तरह के page पर आ जाएंगे जिसमें दोस्तों आपको थोड़ा नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक option दिखाए देगा Remove page जिसमें दोस्तों यहाँ पर नीचे लिखा हुआ रहेगा Permanently Delete राइपुरिया टैक यानि आपके page का नाम तो दोस्तों यहाँ आप अपने page को delete करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है आपको दोस्तों यहाँ पर click कर देना है दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे तो आप यहाँ पर आ जाएंगे यहां पर आने के बाद दोस्तों आपको यहां पर यह देखिए delete page के option पर click करना है दोस्तों जैसे ही आप delete page के option पर click करेंगे तो आपका जो facebook पर page था वह है delete हो जाएगा तो दोस्तो मैं आपको दिखा देता हूँ page में जाकर यह देखिए दोस्तो यह यहां से delete हो चुका है दोस्तो आपके page को delete होने में 14 दिन लगते हैं 14 दिन के अंदर-अंदर आपका page permanently delete हो जाता है facebook से वैसे दोस्तो यहां पर आपको कहीं पर भी आपका page नहीं दिखाई देगा यानि यहां से आपका page remove हो जाएगा तो दोस्तो इसी तरह से आप भी अपने facebook पर बनाए गए page को delete कर सकते हैं यदि आप delete करना चाहते हैं तो दोस्तो यह video यही पर समापत होती है मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह video पसंद आयोगी दोस्तो वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को like करें share करें और comment करके मुझे जरूर बताएं कि आपको यह video कैसी लगी और दोस्तो यह दि आपको मुझे कोई question पूछना हो या फि यह वाद़